नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर्स 2023-24। तो देखिए 2023-24 से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे वो सारे क्वेश्चन हम कवर करते चलेंगे। और ये जो छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर्स है ये cgpsc और cgvyapam के ऑल एग्जाम, कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम होने वाला है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे बता दो अभी हाल ही में आने वाला है हॉस्टल अधीक्षक, हॉस्टल वार्डन का, पटवारी का, प्रयोगशाला परिचारक, इंजीनियर, सब इंजीनियर, कृषि विस्तार अधिकारी, ये जो है व्यापम द्वारा परीक्षा होने वाला है, जिसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा ये हमारा करंट अफेयर्स। ये हमारा पार्ट वन है। ये जो करंट अफेयर्स है एक तरह से समझिए भाग एक है, इसके बाद भाग दो भी आएगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर पहला क्वेश्चन। और शुरू करने से पहले हमारे चैनल में पहली बार जुड़े होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा अगर आगामी जो भी एग्जाम की आप cgpsc Vyapam की तैयारी कर रहे हैं। और cgpsc prelims अभी सामने है, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ का पहले शहीद पार्क कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है, रायगढ़, बस्तर, मुंगेली, बलरामपुर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? सही आंसर है दोस्तों छत्तीसगढ़ का पहले जो शहीद पार्क है ये बलरामपुर में है। कहाँ पर है? बलरामपुर में। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के पहले पर्वतारोही कौन है जिसने चार महाद्वीप की ऊंची चोटियों की फतह की है? देखिए प्रदेश के ये पहले पर्वतारोही हैं और इन्होंने चार महाद्वीपीय ऊंची चोटियों की फतह की है। कौन है? तो चार ऑप्शन है, चित्रसेन साहू, यासी जैन, पूनम चतुर्वेदी, दुर्गेश नंदिनी। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर सही आंसर होगा याशी जैन। कौन होगा? याशी जैन। अब देखिए ये याशी जैन कभी-कभी ये जो पर्वतारोही हैं कहाँ की हैं, कौन से जिले की हैं, ये भी पूछा जाता है। तो ये आपको पता होगा रायगढ़ जिले की हैं। कौन से जिले की हैं? रायगढ़ जिले की हैं। तो ये दोनों आपको याद रखना है क्योंकि कभी-कभी स्थान भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, दूसरा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुभंकर था। देखिए बछरू, बकरी, वन भैंसा, पहाड़ी मैना। करेक्ट आंसर क्या है? तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ये बछरू है। दूसरा जो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक हुआ उसका शुभंकर था बछरू। इस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उसी पैटर्न में हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रदेश की चर्चित झोझा जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो देखिए ये झोझा जो जलप्रपात है किस जिले में स्थित है? कोरबा, महासमुंद, गौरेला पेंड्रा, गरियाबंद। करेक्ट आंसर आपको जैसे ही मैं ऑप्शन का नाम लेता, ऑप्शन हम देखते हैं, करेक्ट आंसर आपको तत्काल आने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर जो आंसर होगा आपका, ये जो आंसर है आपका, ये देखिए कोरबा, महासमुंद, गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो सही जो आंसर आएगा आपका ये गौरेला पेंड्रा मरवाही है। कौन सा है आपका? गौरेला पेंड्रा मरवाही। झोझा जलप्रपात कहाँ है? गौरेला पेंड्रा मरवाही। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में भोड़िया की पहाड़ी स्थित है? भोड़िया, तो देखिए भोड़िया की पहाड़ी ये अड़ा में इस तरह से रहेगा, मस्त है। तो देखिए भोडिया पहाड़ी किस जिले में स्थित है? चार ऑप्शन है, मुंगेली, कांकेर, जशपुर, दंतेवाड़ा। करेक्ट जो आंसर होगा दोस्तों, ये भोडिया की जो पहाड़ी है ये कांकेर में स्थित है। बी यहाँ आपका करेक्ट आंसर होगा। कहाँ पर? कांकेर, कांकेर में स्थित है भोडिया की पहाड़ी। और ये प्राचीनतम शैलचित्र पहाड़ी है। ये क्या है? प्राचीनतम शैलचित्र पहाड़ी है, ये ध्यान रखिएगा, प्राचीनतम शैलचित्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में प्रदेश में लिथियम का भंडार एक सर्वेक्षण के द्वारा अनुमानित किया गया है। तो देखिए, एक लिथियम का भंडार मिला है छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? तो कोरबा, सरगुजा, बलौदाबाजार, बीजापुर। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट बन सकते हैं कोई भी एग्जाम के लिए, तो अच्छे से याद रखिएगा इसे। ये है इसका सही आंसर कोरबा। और कोरबा के ये कटघोरा में कहाँ मिला है? कोरबा के कटघोरा। अगर पर्टिकुलर कटघोरा भी आपको ऑप्शन में देखने को मिलता है तो इसे आप टिक करेंगे, कोरबा का कटघोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रदेश का सबसे बड़ा ग्रामीण औद्योगिक पार्क कहाँ है? चरोदा भिलाई, सिलतरा, टुरेनार, नथिया नवागांव। तो करेक्ट जो आंसर आएगा यहाँ पर ये है आपका टूरेनार। कौन सा है? टूरेनार। ये पहला देखिए प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक पार्क है, कहाँ? टूरेनार। ये जो टूरेनार है, ये टूरेनार होगा या तुरेनार भी लिखा होगा, ध्यान रखिएगा। तो जगदलपुर, क्या कहाँ पर है ये? जगदलपुर। तो ये जगह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रबर बोर्ड द्वारा प्रदेश के किस जिले को भारतीय रबर विषय में शामिल किया गया है? तो देखिए, भारतीय रबर बोर्ड बोर्ड द्वारा भारतीय रबर आ, रबर की श्रेणी में मतलब किसे शामिल किया गया है? तो बस्तर, कोंडागांव, सुकमा, कबीरधाम। तो करेक्ट जो आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर ये है आपका बस्तर। किस जिले को? बस्तर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रदेश के नवीनतम विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह किस क्रम के हैं? तो देखिए, ये जो है विधानसभा अध्यक्ष बने हैं अभी, जो विधानसभा आम चुनाव 2023 हुआ है, आप सभी जानते हैं बीजेपी को जीत हासिल हुई है। तो ये किस क्रम के विधानसभा अध्यक्ष हैं डॉक्टर रमन सिंह? ये पूर्व में मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, आप सभी जानते हैं। पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां। करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ये है आपका छठवां। छठवें क्रम के ये विधानसभा अध्यक्ष हैं। पिछले जो है डॉक्टर चरणदास महंत जी क्या थे? विधानसभा अध्यक्ष थे, आप सभी जानते हैं। अब देखिए, इनका जो विधानसभा क्षेत्र था ये था राजनांदगांव, किनका? डॉक्टर रमन सिंह का। ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि विधानसभा क्षेत्र भी पूछा जाता है। जिस क्वेश्चन को हम पढ़ते नहीं, लाइटली लेते हैं, उसी को पूछा जाता है। विधानसभा अध्यक्ष का नाम कम पूछा जाएगा लेकिन क्रम पूछा जाता है। कोई भी चीज़ों में आजकल नए पैटर्न में देखें तो क्रम ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए हमने क्रम को देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विधानसभा निर्वाचन 2023 में विजित महिला प्रत्याशियों की संख्या है 17, 18, 19, 20। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आई टिक कर लीजिएगा क्योंकि इस महिलाओं की संख्या जरूर पूछा गया था पिछले एग्जाम में भी और इस बार भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो देखिए यहाँ पर जो है उन्नीस उन्नीस महिला प्रत्याशियों ने जीत हासिल की है, जिसमें देखिए वर्ष 2018 की बात करें, वर्ष 2018 की बात करें तो कुल 13 महिलाओं को विजय प्राप्त हुआ था, मतलब तेरह तेरह महिलाओं को सीट मिला था, विजेता थे। और 2023 विधानसभा निर्वाचन में संख्या बढ़ करके कितना हो गया 19। अब कितना की बढ़ोतरी हुई है तो 6 की, ये ध्यान रखिए तेरह छः उन्नीस, इस तरह से कभी कभी पूछ लिया जाता है क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पर जो है भारतीय जनता पार्टी के ये जो 19 है इसमें भारतीय जनता पार्टी के आठ आठ महिला थे और यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 11 थे। तो इस तरह से टोटल 19 महिला प्रत्याशियों ने विजय हासिल किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विधानसभा निर्वाचन 2023 की प्रथम कैबिनेट की बैठक कब हुई? 13 दिसंबर तो 2023, 14 दिसंबर 2023, 19 दिसंबर 2023 और 21 दिसंबर 2023। करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? यहाँ पर 14 दिसंबर 2023 को विधानसभा निर्वाचन की प्रथम कैबिनेट की बैठक हुई। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, वीएमपी लगा लीजिए आप, ये जो है क्वेश्चन बिल्कुल बन सकते हैं आपके, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 13 दिसंबर 2023 को मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण हुआ और राज्यपाल कौन है तो आप सभी जानते हैं श्री विश्वभूषण हरिचंदन द्वारा शपथ दिलवाया गया। कब? 13 दिसंबर 2023 को। और इसी दिन आप सभी जानते हैं दो डिप्टी सीएम भी बनाया गया, श्री अरुण शर्मा सॉरी श्री अरुण साव और आपके श्री विजय शर्मा जी। तो दो डिप्टी सीएम भी बनाए गए हैं, ये पिछले हमने करंट अफेयर में देख लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, देश के किस राज्यों में विधानसभा चुनाव 2023 संपन्न हुई है? तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी पैटर्न में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो जरूर अभ्यास करें। देखिए यहाँ पर देश के किस राज्यों में विधानसभा चुनाव 2023 संपन्न हुए हैं, तो देखिए सही आंसर हमें टिक करना है मिजोरम, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, महाराष्ट्र तो नहीं हुआ है। मिजोरम, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, गोवा, तमिलनाडु, ये भी ऑप्शन सही नहीं है। तेलंगाना में हुआ है, ये सही है। राजस्थान में भी हुआ है, छत्तीसगढ़ में हुआ है, मिजोरम में और मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पर सी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरह से संख्या दिया रहता है, राज्य का नाम दिया रहता है, तो कन्फ्यूजन क्रिएट करता है, तो आप सभी को पता होगा और ये पता होना चाहिए। तो सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ये पांच राज्य में संपन्न हुए। अगर संख्या पूछता है तो कितने राज्य में? पांच राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रदेश का सकल राज्य घरेलू उत्पाद किस वर्ष सर्वाधिक रहा?
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसे आप जरूर करें ऐसे क्वेश्चन को। 2016-17, 18-19, 20-21 और 22-23। देखिए किस वर्ष राज्य का जो सकल घरेलू उत्पाद है ये किस वर्ष सर्वाधिक रहा? तो ये जो है यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर होगा ये है 2016-17 में सर्वाधिक रहा। इसमें 2016-17 में। और न्यूनतम कब रहा? देखिए 2016-17 में बारह दशमलव एक तीन प्रतिशत, ये भी ध्यान रखिएगा बारह दशमलव एक तीन प्रतिशत, और न्यूनतम एक दशमलव आठ शून्य परसेंट, ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका, प्रदेश में गत वर्ष की तुलना में 2021-22 में मत्स्योत्पादन में कितनी वृद्धि हुई है? तो देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सारे के सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तीन दशमलव शून्य एक, चार दशमलव शून्य एक, दो दशमलव चार दो और एक दशमलव आठ दो। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा दो दशमलव चार दो परसेंट, ये जो है वृद्धि है, ये ध्यान रखिए कि इतनी वृद्धि हुई है गत वर्ष की तुलना में वर्ष 2022-23 में कह रहा है, मतलब इस तरह से दो दशमलव चार दो प्रतिशत की वृद्धि हुई गत वर्ष, मतलब दो हज़ार इक्कीस बाईस की तुलना में गत वर्ष का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में के अनुसार प्रदेश का प्रति व्यक्ति आय क्या है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक लाख सत्तर हज़ार छः सौ बीस, एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ अंठानवे, एक लाख पचास हज़ार, एक लाख दस हज़ार। तो करेक्ट जो आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर ये जो है आपका है एक लाख तैंतीस हज़ार आठ सौ अंठानवे है प्रति व्यक्ति आय दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में सर्वाधिक राशन कार्ड वाला जिला कौन सा है? तो देखिए बिलासपुर, रायपुर, कोरबा, बस्तर। सर्वाधिक राशन कार्ड वाला जिला क्या है? तो सर्वाधिक राशन कार्ड वाला जो जिला है ये रायपुर है, तो बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आयुष्मान कार्ड के तहत, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आयुष्मान कार्ड के तहत अब कितने तक का निःशुल्क इलाज किया जाएगा? पहले जो है पाँच लाख रुपए तक का था, छः लाख, सात लाख, दस लाख दिया है, ये तो ऑप्शन है आपका, पहले पाँच लाख था, जिसे बढ़ा करके 25 दिसंबर 2023 को मुख्यमंत्री माननीय श्री विष्णुदेव साय जी द्वारा पाँच लाख रुपए बढ़ा करके दस लाख रुपए कर दी गई है। तो यहाँ डी करेक्ट आंसर होगा, कितने लाख रुपया कर दी गई है? दस लाख रुपए कर दी गई है वाई आयुष्मान कार्ड में। तो ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 में प्रदेश की साक्षरता दर कितना अनुमानित है? तो प्रदेश की साक्षरता दर 2023 के अनुसार पूछ रहा है, 2011 नहीं पूछ रहा है। साक्षरता दर कितना अनुमानित है? चौहत्तर दशमलव पाँच तीन, सत्तर दशमलव शून्य एक, पैंसठ दशमलव पाँच और उन्यासी दशमलव शून्य आठ। तो सही जो आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर यह है आपका चौहत्तर दशमलव पाँच तीन। कितना? चौहत्तर दशमलव पाँच तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देश के मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ किस स्थान पर है? पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां। मत्स्य उत्पादन में अब क्रम पूछा है तो किस क्रम पर है? तो ये जो है छठवें क्रम पर है। अपना छत्तीसगढ़ किस क्रम पर है देश में? छठवें क्रम पर है मत्स्य उत्पादन के दृष्टिकोण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा बेटियों को वीरता के क्षेत्र में कौन सा राज्य अलंकरण की घोषणा की गई है? माता कौशल्या सम्मान, बिलासा सम्मान, बहादुर कलारिन सम्मान, मस्तूरिया सम्मान। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ये बहादुर कलारिन सम्मान की घोषणा की गई है। बेटियों को वीरता के क्षेत्र में जो राज्य अलंकरण की घोषणा की गई है, पुरस्कार जो दिया जाएगा ये है बहादुर कलारिन सम्मान, और ये बेटियों की वीरता के क्षेत्र में प्रदान किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों ये, जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। जितना डिटेल हो सके जरूर लिखा करें कमेंट सेक्शन में। तो चलिए ये क्वेश्चन है आपका, ज्ञानेश्वरी यादव किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? बैडमिंटन, भारोत्तोलन, निशानेबाजी, कुश्ती। तो इसी पैटर्न में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा आगामी एग्जाम में, और हमारा पार्ट टू भी आएगा, उसे आप जरूर कर लीजिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन इससे पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। तो ऐसे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिल्कुल आपको करते चलना है, छोड़ना नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। और एक चीज़ बता दूं, मंत्रिमंडल से संबंधित जो वीडियो है पूरा आप देखा करें, इसे भी आप देख लीजिएगा। प्ले लिस्ट बना दिया हूँ मैं cgpsc pre exam 2022-23 करके, उसमें मंत्रिमंडल का वीडियो मिल जाएगा। मंत्रिमंडल गठन जरूर देखें आप, कौन सा मंत्री को कौन सा विभाग मिला है, ये क्वेश्चन आप जरूर कर लेंगे। और प्रैक्टिस सेट भी जारी हो चुका है, टेस्ट सीरीज पहला पीएससी प्रीलिम्स का और दूसरा अगर आपने नहीं दिखा है देखा है तो प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए thank you.